Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग स्टैटिक जीके के part -5 को पढ़ने वाले हैं। जो ये इंपॉर्टेंट सीरीज चलाया जा रहा है 1000 प्लस स्टैटिक जीके का, जो भी रिसेंट में एग्जाम हुए हैं 2018, 19, 17, इन सब में जो CGL, CHSL, steno, CPO, ये सारे जो एग्जाम हुए एसएससी के, जो उसमें स्टैटिक जीके का जो क्वेश्चन आया है वो सब कुछ हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं पार्ट वाइज से। तो ये सारे पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब तक एक से लेकर 4 ऐसे पार्ट हैं जो हो चुके हैं। यहाँ पर 4 पार्ट में टोटल 200 क्वेश्चंस डिस्कस हो चुके हैं। अब जो है यहाँ पर 201 से लेकर 250 क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे part -5 में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि how many Indian bowlers have taken a hattrick in international test cricket. तो कितने ऐसे भारतीय गेंदबाज हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक ली है। हैट्रिक का मतलब हो गया 3 बॉल में 3 विकेट लेने वाले ऐसे कौन-कौन से टेस्ट खिलाड़ी हैं इंटरनेशनल। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 3, यानी कि हरभजन सिंह जो है इन्होंने ये कारनामा किया था, फिर उसके बाद इरफान पठान ने किया, फिर जसप्रीत बुमराह ने ये कारनामा किया था, 3 बॉल में 3 विकेट लिया है। तो अब तक भारतीय 3 ही ऐसे गेंदबाज हैं जिन्होंने हैट्रिक लिया है इंटरनेशनल टेस्ट क्रिकेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्टिकल से रिलेटेड। तो जैसा कि आपने देखा है कि रिसेंट में जो एग्जाम हुए हैं उसमें आर्टिकल से एक क्वेश्चन तो एकदम फिक्स ही है हर शिफ्ट में। तो ये सब कुछ आपको अच्छे से प्रिपेयर करते हुए चलना है। यहाँ पर पूछा गया था कि which article in the constitution of India empowers the president of India to promulgate ordinance when the parliament is in recess, यानी कि भारत के संविधान का वो कौन सा अनुच्छेद संसद के अवकाश में होने पर अध्यादेश लाने के लिए भारत के राष्ट्रपति को अधिकार देता है। ये है रिलेटेड आर्टिकल 123 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिकलिहल और उतनूर जो है ये इंपॉर्टेंट साइट्स है कहाँ के। तो Piklihal and Utnur are important sites, कहाँ का है इंपॉर्टेंट साइट्स? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, नियोलिथिक्स जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है, neolithic. Next, which of the following statement is not correct about Rajya Sabha. तो राज्यसभा के बारे में कौन सा वो स्टेटमेंट है जो करेक्ट नहीं है। पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है कि it is the upper house of the parliament of India. अरे भाई ये तो सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है it has powers that protect the right of states against the union, ये भी सही स्टेटमेंट है। 12 of its members are nominated by the president, तो यह सही बात है, 12 मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा।
नेक्स्ट है कि it can amend a bill, no, ये, ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है क्योंकि ये लोकसभा में होता है, तो यानी कि आपको, ऑप्शन नंबर 4 आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, which stadium was renamed as Arun Jaitley stadium in 2019। तो 2019 में कौन सा वो स्टेडियम है जिसका नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया है और उस स्टेडियम का नाम है फिरोज शाह कोटला ग्राउंड। तो फिरोज शाह कोटला ग्राउंड का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है, अरुण जेटली स्टेडियम। समझ गए। Next question, third generation computers used. देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चंस आए हैं और ये क्वेश्चन सब एकदम बेसिक वाला क्वेश्चन है, तो ये सब बेसिक क्वेश्चन डेफिनेटली आपको पढ़ के जाना है कि तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर का उपयोग जो है थर्ड जनरेशन कंप्यूटर यूज, उसमें कौन सा चीज यूज हुआ था, तो इंटीग्रेटेड सर्किट जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next, who was the youngest member of parliament to be elected in 2019। तो 2019 में चुने जाने वाले संसद के सबसे युवा सदस्य कौन थे और उनका नाम क्या था? चंद्रानी मुर्मू जो है यहां पर करेक्ट आंसर है। Okay, next question, the fifth incarnation of Vishnu is known as. Vishnu के पांचवें अवतार के रूप में जाना जाता है और उनका नाम क्या है, किसे जाना जाता है? करेक्ट आंसर यहां पर क्या होगा, तो वमना जो है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, the fifth incarnation of Vishnu is known as Vamana. Next question क्या है यहां पर कि which of the following is a popular dance form of Lakshadweep island. तो निम्नलिखित में से कौन लक्षद्वीप समूह का लोकप्रिय नृत्य है? तो लक्षद्वीप समूह का जो लोकप्रिय नृत्य है और उसका नाम क्या है, कोलकली जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, डांस से भी रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो देखिए एक चीज तो फिक्स है, आर्टिकल से एक क्वेश्चंस रहेगा ही रहेगा आपका, डांस से एक क्वेश्चंस आपका रहेगा ही रहेगा, समझ गए। ये दो फिक्स्ड हो, कंप्यूटर से एक बेसिक क्वेश्चंस रहेंगे ही रहेंगे, ये सब आप देखकर पता चल रहा होगा आपको, ये सब हो गया आपका। तो ये सब आप अच्छे से करके जाएंगे। तो यहाँ पर क्या हो गया कि which of the following is a popular dance form of Lakshadweep island, Kolkali जो है यहाँ पर राइट आंसर है। Next question, who is the author of the book reset regaining India's economy legacy. तो रीसेट रीगेनिंग इंडिया की आर्थिक विरासत पुस्तक के लेखक का नाम कौन है? बुक एंड ऑथर से रिलेटेड ये क्वेश्चंस हैं और इसका राइट आंसर क्या होगा, सुब्रमण्यम स्वामी जो है राइट आंसर हो जाएगा, Subramanian Swamy. Next, the capital of which empire was not in south. तो दक्षिण भारत की, दक्षिण भारत में किस साम्राज्य की राजधानी नहीं थी? किस राज्य की राजधानी जो है दक्षिण भारत में नहीं थी, साउथ में नहीं थी? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, चेरा जो हो जाएगा ये होगा राइट आंसर। देखिए चोला का साउथ में था, पाला का साउथ में था, पल्लवा का भी जो है साउथ में था आपका।
ठीक है, नेक्स्ट कैपिटल जो है ये साउथ में था इन सबका, लेकिन चेरा जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा यहाँ पर कि pineapple is a dash plant, तो अनानास एक डैश पौधा है, वो कौन सा पौधा है अनानास यानी पाइनएप्पल? ये हो जाएगा जेरोफाइट जो है यहाँ पर राइट आंसर है। Next question, as per the eighth schedule of the constitution of India how many languages are referred to as schedule language? तो भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषा कहा जाता है? तो वो टोटल कितनी ऐसी भाषा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? 22। ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा गया है कि भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषा कहा जाता है। राइट आंसर क्या होगा? 22। ओके, यस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 degree latitude is equal to approximately how many kilometres? क्या होगा यहाँ पर, कितने किलोमीटर्स होते हैं? 1 degree latitude is equal to how many kilometres approximately, how many kilometres? 111, 111 kilometre होता है, अप्रोक्सीमेटली 111 किलोमीटर होता है। Next question, a piece of land that is almost entirely surrounded by water but connected to the main land on one side is called. तो भूमि का एक टुकड़ा जो लगभग पूरी तरह से पानी से घिरा होता है, लेकिन एक तरफ भूमि, मुख्य भूमि जो है, एक तरफ मुख्य भूमि से जुड़ा होता है, जिसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है पेनिनसुला। समझ गए? कहने का मतलब क्या है, देखिए ये है पेनिनसुला, यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर चारों तरफ, यहाँ इस फिगर में अगर आप देख रहे होंगे तो इस फिगर के चारों तरफ पानी है, ये वाला, ये, ये एरिया जो है ये है पेनिनसुला। तो इस फिगर के चारों तरफ जो है यहाँ आप देख रहे होंगे पानी है, पानी है, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं वाटर, वाटर, सब जगह आपका वाटर, वाटर यहाँ पर है, लेकिन जो इसका एक मुख्य लैंड है वो मेन लैंड से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो ये जो एरिया है ये हो जाएगा पेनिनसुला। तो यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ था कि a piece of land that is almost entirely surrounded by water but connected to the main land on one side is called peninsula is the right answer. Next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है through which of the following state does the Tropic of Cancer run. Tropic of Cancer किसके तरफ से जो है निम्न, निम्न में से किस राज्य के माध्यम से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर चलता है? तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर, मिजोरम यहाँ पर करेक्ट आंसर है, ठीक है, मिजोरम।
टोटल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप पढ़ेंगे तो क्या दिया हुआ है कि in India Tropic of Cancer जो है वो पास करता है एट स्टेट से, समझ गए, एट स्टेट से ये पास करता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। यहाँ पर इस फिगर के माध्यम से अगर आप देखेंगे, हाँ, तो यहाँ पर देखिए ये एट पास, यहाँ पर ये हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और एट जो है स्टेट्स है उससे होकर ये गुजरता है, जैसे कि राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम। यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पासेस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपसे कि who was the first, who was India first chief of defence staff. तो भारत का पहला रक्षा कर्मचारी कौन था? First chief of defence staff कौन थे? राइट आंसर क्या होगा? जनरल बिपिन रावत जो है राइट आंसर होगा, general Bipin Rawat. Next question क्या है? Which of the following is an example of Chola empire temple. तो निम्नलिखित में से कौन चोल साम्राज्य मंदिर का एक उदाहरण है? कौन है वो उदाहरण? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer option number two Chennakeshava temple जो है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। Next, when is international ozone day celebrated? International, देखिए डे से भी क्वेश्चन जो है एकदम फिक्स्ड अमाउंट में पूछा जा रहा है, तो एक क्वेश्चन डे से भी हो गया आपका। तो when is international ozone day celebrated? Right answer क्या होगा? 16 सितंबर। तो देखिए आर्टिकल ये एक क्वेश्चन फिक्स्ड है, डेट से क्वेश्चन फिक्स्ड है आपका, ओके, डांस से क्वेश्चंस आपका फिक्स्ड है, और इससे पहले मैंने अभी क्या बताया था आपको, वहाँ एक टॉपिक और भी है, हालांकि ये पूरा लिस्ट मैं आपको यहाँ पर दे दूंगा कौन-कौन से फिक्स्ड है, ये सब करवा भी देंगे। तो 16 सितंबर यहाँ पर राइट आंसर है। Next question, where is the tomb of Sher Shah Suri located? तो शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? कहाँ पर स्थित है शेर का, शेर शाह सूरी का मकबरा? ये है सासाराम बिहार जो है correct answer. Next, which is the largest river island in the world? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? कौन सा है द्वीप? वो है मजूली आइलैंड जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा, मजूली आइलैंड। मजूली दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ब्रह्मपुत्रा नदी के अशांत जल पर असम के केंद्र में ये स्थित है। Next, Mekhela Chador is a traditional dress from the state of. अब देखिए क्वेश्चन कैसे घुमा के पूछा है। ये जो मखेला चादोर है ये एक ट्रेडिशनल ड्रेस है किस स्टेट का?
राइट आंसर यहां पर क्या होगा? असम का है ये, असम का ये है। Next, who among the following is the co founder of Twitter? तो ट्विटर के को फाउंडर सह संस्थापक कौन है? और उनका नाम है Jack Dorsey. Next, in which city is Indian railway rail coach factory located? तो भारतीय रेलवे रेल कोच फैक्ट्री किस शहर में स्थित है? राइट आंसर क्या होगा यहां पर? यहां पर होगा कपूरथला जो है यहां पर राइट आंसर है, Kapurthala. Next, which of the following state is included in the sixth schedule of the constitution of India? Bharat के संविधान की छठी अनुसूची में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शामिल है? कौन सा वो राज्य है? उस राज्य का नाम है Mizoram. Okay, Mizoram is the right answer. Next question, UNICEF, UNICEF कब फाउंडेड हुआ था? In which year UNICEF was founded and what is the right answer? 1946 जो है यहां पर करेक्ट आंसर होगा। 11 दिसंबर 1946 को जो है यूनिसेफ की स्थापना की गई थी, जिसका हेड क्वार्टर कहां है? जिसका हेड क्वार्टर न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? How many members represent the state of Uttar Pradesh in Lok Sabha? यहां देखिए राज्यसभा, लोकसभा कितने यहाँ पर सीट होते हैं, ये सब भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो how many members represent the state of Uttar Pradesh in Lok Sabha? Right answer 80 होगा। सबसे ज्यादा कहीं पे लोकसभा का सीट है वो है उत्तर प्रदेश में ही। Next, laterite soil is rich in, जो लेटराइट सॉइल होता है उसमें सबसे ज्यादा क्या होता है? उसमें सबसे ज्यादा होता है आयरन ऑक्साइड होता है। ठीक है, iron oxide is the right answer. Next, who is the author of the book Kerala God's own country? तो ये जो बुक है केरला गॉड्स ओन कंट्री, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा शशि थरूर। देखिए मेरा तो आप सभी से एक सजेशन है कि शशि थरूर की जितनी भी किताबें हैं, बुक्स हैं, आप आराम से उन सबको याद कर लीजिए, क्योंकि शशि थरूर से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो जैसे यहाँ पे पूछ दिया Kerala's God's own country and what is the right answer, वो क्या होता? शशि थरूर। उस बुक के ऑथर कौन है? शशि थरूर। और शशि थरूर के कुछ और भी इंपॉर्टेंट बुक है, जैसे कि आप चाहे तो नोट कर सकते हैं, जैसे कि एन एरा ऑफ डार्कनेस जो है ये हो जाएगा एक बुक इनका है। उसके बाद एक इनका है why I am a Hindu, ये भी इनकी एक फेमस बुक है। नेक्स्ट इनका दिया हुआ है आपका the great Indian novel, the great Indian नॉवेल, ये भी इनकी एक फेमस बुक है। Inglorious empire, inglorious empire जो है ये भी इनकी एक फेमस बुक है। तो वैसे आप और भी देख लेंगे। Next, nibble in computer terminology is also called. तो ये जो निबल होता है कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी में इसे और क्या कहा जाता है? इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है हाफ बाइट। ठीक है, हाफ बाइट जो है यहाँ पर राइट आंसर है। Next, the dash is the tube that carries urine from the kidney to the urinary bladder. तो डैश वह नली है, वो कौन सा वो नली है जो मूत्र को गुर्दे से मूत्राशय तक ले जाती है और उसका नाम क्या है? यूरेथ्रा जो है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, next, which of the following is a water soluble vitamin. ओहो, ये क्वेश्चन तो समझिए कि एकदम <laughs> मोस्ट रिपीटेड टाइप का क्वेश्चन है ये कि वाटर सॉल्युबल विटामिन कौन सा होता है। तो विटामिन सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next, Sachin Tendulkar scored his first ODI century in his dash match. तो सचिन तेंदुलकर ने अपने मतलब सचिन तेंदुलकर ने अपने डैश मैच में अपना पहला एकदसवें शतक बनाया था। तो यहां पर पूछा गया वो कौन सा वो मैच था, तो सेवेंटी एट्थ वो मैच था जिसमें सचिन तेंदुलकर ने हंड्रेड रन बनाया था। फर्स्ट टाइम जो हंड्रेड रन सचिन ने बनाया था वो उनका सेवेंटी एट्थ मैच था। When was the right to property removed from the list of fundamental rights? तो राइट टू प्रॉपर्टी जो है ये पहले हम लोगों का फंडामेंटल राइट्स था, लेकिन क्या हुआ, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट ऑफ 1978, इस अमेंडमेंट के बाद जो है ये रिमूव्ड हो गया आपका लिस्ट ऑफ फंडामेंटल राइट्स से। तो यहां पर 78 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next, when was the construction, when was the construction of the Rashtrapati Bhavan completed? Rashtrapati Bhavan का निर्माण कब पूरा हुआ था? कब पूरा हुआ था राष्ट्रपति भवन का निर्माण? ये पूरा हुआ था 1929 में पूरा हुआ था। और अभी मोदी जी ने 2-3 साल के अंदर में एक नया राष्ट्रपति पार्लियामेंट बनाने की बात कह दी है। हालांकि ये तो राष्ट्रपति भवन है, नया पार्लियामेंट अभी बनने वाला है। तो when was the construction of the Rashtrapati Bhavan completed? Right answer यहां पर क्या हो जाएगा आपका 1929 जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, Hirakud dam is in which state? तो हीराकुंड बांध किस राज्य में है? ये तो बहुत बार पूछा गया और आप सब लोग जानते भी हैं, ओडिशा में है Hirakud dam. Next, Who, who wrote the book an era of darkness? देखिए एक बुक अभी अभी डिस्कस किए थे हम लोग कि आपको शशि थरूर के बारे में कह रहे थे कि आप बुक याद कर लीजिए, उनकी बहुत सारी किताबें एग्जाम में आती हैं। यहाँ देखिए एन एरा ऑफ डार्कनेस पूछ दिया गया आपसे, शशि थरूर जो है एकदम राइट आंसर है। मैं आपको बोल रहा हूँ कि जो ये कोई भी स्टूडेंट ये जो 1000 प्लस जो static g.k का क्लास अगर रेगुलर तरीके से अगर देखे, याद कर जाए और उससे रिलेटेड केवल वो पढ़ ले, तो मुझे नहीं लगता है कि जीके में उसको 40 मार्क्स से नीचे आएगा, क्योंकि इसको ही कवर करने में हर चीज़ कवर हो जाएगा आपका, समझ गए। क्योंकि 4 से 5 क्वेश्चन static g.k तो आएगा ही आएगा और यहाँ से ही कंप्लीट हो जाएगा वो, बाकी जो रहेगा वो मैं आपको करवा दूंगा। करंट अफेयर से भी 8 से 10 क्वेश्चन है, ये भी आपको एक अभी अभी सब करवाना है मुझे, सब हो जाएगा आपका। तो शशि थरूर यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who was the founder of Pala dynasty? Pala dynasty के फाउंडर का नाम क्या है? तो पाला के कौन है? गोपाला। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, what short, which short key is used for previewing the page before printing? तो प्रिंट करने से पहले जो हम लोग प्रीव्यू मोड में देखते हैं उसका शॉर्ट की, शॉर्टकट की क्या है? शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एफ टू, अगर आप करेंगे तो आपको, आ, प्रीव्यू में आ जाएगा। नेक्स्ट क्या है, द वर्ड सत्यमेव जयते। अरे ये भी क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है ना कि the word सत्यमेव जयते on the state emblem has been taken from which Upanishad. तो सत्यमेव जयते शब्द राजकीय प्रतीक पर किस उपनिषद से लिया गया है? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? वो उपनिषद था मुंडका। ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट है। Next, where is the headquarter of South Western Railway? दक्षिण, अ, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? साउथ वेस्टर्न रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? राइट आंसर क्या होगा? हुबली जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन कब कंस्ट्रक्टेड हुआ था? When was the Indian Reform Association constructed and what is the right answer? Correct answer क्या होगा आपका? 29 अक्टूबर 1870 जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। कब हुआ था? तो उनतीस, 29 अक्टूबर 1870 को जो है इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन कंस्ट्रक्ट हुआ था। और उस वक्त के जो प्रेसिडेंट थे इसके, उनका नाम था केशुब चंद्र सेन। केशुब चंद्र सेन जो है वो प्रेसिडेंट थे इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the period of twelfth five, uh, year plan, जो 12वीं पंचवर्षीय योजना थी उसका पीरियड क्या था? राइट आंसर क्या होगा? 2012 से लेकर 2017 जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान था उसका पीरियड था 2012 से लेकर 2017। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where is the Sultan Azlan Shah cup held every year? तो कहां पर सुल्तान अजलन शाह कप होता है हर साल?
राइट आंसर क्या होगा? मलेशिया। यस, मलेशिया में जो ही हर साल सुल्तान अजलन शाह कप जो होता है ये होता है। और ये जो है किस खेल से रिलेटेड है? हॉकी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, हॉकी से रिलेटेड है मलेशिया। और 1983 से जो है ये स्टार्ट हुआ था। Next, atomic number of copper is, copper का एटॉमिक नंबर, तो आपको एटॉमिक नंबर भी याद करते चलना है। एटॉमिक नंबर से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, हर शिफ्ट में तो नहीं आते हैं लेकिन जो है आ जाते हैं क्वेश्चंस, बस ऐसा मान के चलना है आपको। 29 जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next, which company manufactured the first microprocessor 4004? तो कौन सा वो कंपनी था जो मैन्युफैक्चर किया था first micro processor four double zero four? Right answer होगा इंटेल कॉर्पोरेशन। ठीक है, इंटेल कॉर्पोरेशन जो है आपका राइट आंसर है। Next question, when did Karnam Malleswari get the Padma Shri? अब ये देखिए, ये कैसा क्वेश्चन पूछ दिया जो अनएक्सपेक्टेड है। अब कर्णम मलेश्वरी को कब पद्मश्री मिला, ये क्वेश्चन पूछा। ये तो मिला था उनको 1999 में। तो कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस होंगे स्टैटिक में जो कि एकदम कहीं से भी पूछा जा सकता है, हो सकता है कि आप वो चीज़ ना पढ़े हो, लेकिन ये भी तय है कि कहीं हो सकता है कि ये क्वेश्चन रिपीटेड भी पूछ दे आपसे। तो कर्णम मलेश्वरी को कब मिला था? तो 1999 में मिला था। Next, how many district are there in the union territory of Ladakh? तो यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? टोटल दो डिस्ट्रिक्ट हैं आपका, और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है? एक तो है आपका कारगिल, दूसरा है लेह। ठीक है, कारगिल लेह, यही दो डिस्ट्रिक्ट है लद्दाख के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Where was the Pullela Gopichand badminton academy founded in 2008? तो 2008 में जो है पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी की स्थापना कहाँ की गई थी? और वो की गई थी कहाँ पर? हैदराबाद में की गई थी। समझ गए, हैदराबाद जो है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, हैदराबाद। पुलेला गोपीचंद जो कि आंध्र प्रदेश से हैं, ठीक है, और इनको जो है बहुत सारा अवार्ड मिला हुआ है। इनको अर्जुना अवार्ड भी मिला है बैडमिंटन के लिए, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी इनको मिल चुका है, पद्म विभूषण मिल चुका है, पद्म श्री मिल चुका है इनको, द्रोणाचार्य अवार्ड भी मिल चुका है। तो काफी फेमस पर्सनालिटी है, बैडमिंटन से रिलेटेड रखते हैं ये। नेक्स्ट है vitamin B complex consist of how many vitamins. तो यहां पर क्या है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है आपका, जो बी कॉम्प्लेक्स खाते हैं उसमें कितने विटामिन्स मिलकर ये बनते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो टोटल आठ मिलके बनते हैं, एट विटामिन्स मिलते हैं आपको। समझ गए? यस।
तो इस तरीके से आपका जो है part -5 समाप्त होता है। part -5 में हम लोगों ने 250 क्वेश्चंस तक जो है डिस्कस कर लिया है। हम लोग मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट पार्ट में, सिक्स्थ पार्ट में, जहां पे हम लोग 300 भी कंप्लीट कर लेंगे। तो टाइम कम है, इसलिए मैं भी जल्दी जल्दी से पहले इसको 2 से 3 दिन के अंदर में ये 20 पार्ट्स को कंप्लीट करवाने का अपने तरफ से पूर्ण कोशिश करूंगा। इसीलिए मैंने बहुत सारे क्लासेस को अभी रोक दिया है, ताकि बहुत सारी चीज़ें करवाने हैं और अब थोड़ा जल्दी जल्दी में करवाना है। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।